क्या आप लोग Excel में वर्क करते हैं? आप लोग बहुत बारी अपना डेटा प्रेजेंट करते हैं, मगर बहुत बारी आप लोगों ने देखा होगा डेटा के अंदर ब्लैंक सेल आ जाता है, जिसकी वजह से आपकी प्रेजेंटेशन खराब हो जाती है। तो अब आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं आज आपको दो ऐसे यूनिक ट्रिक सिखाने जा रहा हूँ जिसके थ्रू आप अपने blank cell with an flick of a second delete कर सकते हैं। जी हाँ, इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, आपको ये दोनों यूनिक ट्रिक बहुत ही आसान लगेगी और आप रेगुलर वर्क में अप्लाई भी कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोहन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरे पास थोड़ा सा डेटा सेट है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, ये मुझे किसी को प्रेजेंट करना है, मगर ये बीच बीच में ब्लैंक सेल आप देख सकते हैं, यहाँ पे ब्लैंक है मेरे पास, रो नंबर 16 पूरा ब्लैंक है। तो इन सेल को मुझे एक ही बारी में डिलीट मारना है। अगर मैं एक एक करके डिलीट करूंगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। एक एक करके ना डिलीट करते हुए इनका जो शॉर्टकट है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दो बहुत ही बेहतरीन शॉर्टकट है, ये आप daily regular task regular work में यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको पूरे का पूरा डेटा सेट सिलेक्ट करना है। अगर आप डेटा सेट सिलेक्ट करेंगे तो आपको कंट्रोल शिफ्ट डाउन करके जाएंगे तो ये ब्लैंक सेल अटकेगा। तो पूरे के पूरा डेटा सेट को सिलेक्ट करने के लिए आपको सबसे पहले A1 में क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है जहां भी आपका डेटा खत्म हो रहा है, लास्ट वाले सेल में शिफ्ट प्रेस करना है और क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा का पूरा डेटा सेट सिलेक्ट हो गया। अब आप एक फिल्टर लगा दीजिए। जैसे आप फिल्टर लगाएंगे कंट्रोल शिफ्ट एंड एल जो फिल्टर का शॉर्टकट है। उसके बाद आप ड्रॉप डाउन में क्लिक करिए, यहाँ पे ब्लैंक दिख रहा है आपको, आप ब्लैंक सेलेक्ट कर लीजिए। ये देखिए ये हाईलाइट होंगे ब्लू कलर में, जो भी ब्लैंक सेल्स होंगे वहां तक पूरे हाईलाइट है। बस ये सिंपल तीन को सिलेक्ट करिए, फ्रीज कर दीजिए, ऑल्ट और सेमीकॉलन से फ्रीज होता है, और कंट्रोल और माइनस Row डिलीट। तो ये देखिए ब्लैंक सेल डिलीट हो गए हैं आपके, और ये पूरे का पूरा डेटा विदाउट ब्लैंक सेल। ये तो रहा आपका पहला एग्जाम्पल। दूसरे एग्जाम्पल में भी सेम आपको पहले पूरा डेटा सिलेक्ट करना है। सबसे पहले A1 में क्लिक किया, स्क्रॉल किया जहां मेरा डेटा एंड होता है, मैंने शिफ्ट प्रेस कर दिया और क्लिक, तो पूरे का पूरा डेटा सिलेक्ट हो गया है। आप गो टू में जाना है आपको। अब आप गो टू में कैसे जाते हैं, कंट्रोल और जी प्रेस करिए जो कि गो टू का शॉर्टकट है। तो आप गो टू में आ गए, स्पेशल में क्लिक करना है, यहाँ पे ब्लैंक है, ब्लैंक में सेलेक्ट करके ओके कर देना है। तो ये देखिए ब्लैंक को हाईलाइट कर देगा। जैसे ये ब्लैंक को हाईलाइट करता है, सिंपल कंट्रोल और माइनस, दैट्स इट। ये बोलेगा आपको ऊपर मूव होना है, राइट में मूव होना है, लेफ्ट में मूव होना है, नीचे मूव होना है, वो जो भी आप चाहें आप कर सकते हैं। जैसे मुझे शिफ्ट सेल अप, तो मुझे अप में मूव होना है, जो भी ब्लैंक डिलीट हो और ये बाकी का ऊपर आ जाए। ये देखिए ब्लैंक सेल डिलीट।
आप लोगों ने वीडियो तो देख ही ली होगी, आशा करता हूं आप लोगों को पसंद भी आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जो कि बिल्कुल नीचे है। लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को शेयर करिए ताकि हम जैसे, आप जैसे, आपके फ्रेंड सर्कल सब सीख पाए कि कैसे हम ब्लैंक सेल को एक कॉलम से डिलीट करते हैं, वो भी फ्लिक ऑफ अ सेकंड में। So thank you friends, thank you so much for watching this video, have a wonderful day.